Welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि देखिए सभी लोग ये डिस्कशन करते रहते हैं कि भाई वन इकोसिस्टम तो है, ओ ई एस तो है, लेकिन कुछ ऐसा तो बताओ जहां पर हम ओ ई एस को यूज़ कर सके, चाहे 50% ही हम यूज़ कर पाएँ ओ ई एस को। तो ऐसा, ऐसा कोई तरीका है, ऐसा कोई ज़रिया है जहां पर हम अपने वन कॉइन को यूज़ कर सकते हैं, 50% ही यूज़ कर सके चाहे। तो एक ही प्लेटफॉर्म है, that is deal seeker. और डील सेकर के अभी डील सेकर को अभी ऑनलाइन शॉपिंग मॉल की तरह भी यूज़ किया जाने लगा है। आप इंटरनेशनली प्रोडक्ट को यहाँ से बाय सेल कर सकते हैं। आप देखिए, हम ज़्यादा वीडियो को आगे लंबा तो नहीं करते। यहाँ पर आप कुछ चीज़ें देख पा रहे होंगे इस फोटोग्राफ्स में, वो दिखा रहा हूँ आपको। यहाँ पर क्लॉथ की शॉपिंग है, यहाँ पर ऑनलाइन शॉपिंग है, वो सारी चीज़ें। लेकिन उस सभी को हम एक साइड करके एक नई चीज़ आपको यहाँ पर दिखाने की आज इसको आज कोशिश कर रहे हैं, जो कि बेनिफिशियल रहेगी सभी के लिए। जो इंटरनेशनल ग्लोबल मेंबर हैं आईजीसी के राहुल पेजोस, उन्होंने एक पोस्ट यहाँ पर लिखी है, उसी का एनालिसिस आज हम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए वन इकोसिस्टम एक्वाडोर, इन्होंने वन इकोसिस्टम एक्वाडोर से रिलेटेड अपडेट दिया है, क्योंकि ये एक्वाडोर में ही अपने बिजनेस का प्रमोशन वगैरह कर रहे हैं। तो यहाँ पर इस इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि use your one crypto currency, अपनी वन Cryptocurrency को आप यूज़ करें। कब करेंगे? कहते डील सेकर फेयर सैटरडे 17 जून। तो 17 जून 2023 को आप अपने वन इकोसिस्टम की वन करेंसी को यूज कर सकते हैं। कहाँ पर? डील सेकर फेयर में। किस, किस जगह यहाँ पर ये होगा? तो ये होगा एक्वाडोर में, E C U A D O R, Ecuador. तो 17 जून 2023 को आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, आप अपनी वन Cryptocurrency को यूज कर सकते हैं डील सेकर फेयर के माध्यम से, और ये एक्वाडोर में होने वाला है। अभी देखिए यहाँ से आप क्या-क्या चीज़ें परचेज़ कर सकते हैं, किस तरीके से परचेज़ कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो यहाँ पर आप हाउस होल्ड फर्नीचर परचेज़ कर सकते हैं, यहाँ पर आप फूड सप्लीमेंट परचेज़ कर सकते हैं, ऑप्टिकल्स यानी कि चश्मे वगैरह आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, क्लोथिंग आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं, फुटवियर आप परचेज़ कर सकते हैं, पीआर किचन इक्विपमेंट आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो देखिए कितने जो मेन ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सभी आप इस डील सेकर फेयर से परचेज़ कर सकते हैं, जो कि होने वाला है एक्वाडोर में। इसमें हाउस होल्ड का फर्नीचर आ गया, फूड सप्लीमेंट आ गए, ऑप्टिकल्स आ गए, क्लोथिंग आ गई, फुटवियर यानी कि जूते चप्पल भी आ गए, किचन के इक्विपमेंट भी आ गए, यहाँ पर सी प्रोडक्ट भी आ गए, समुद्री प्रोडक्ट, यहाँ पर कैनिविस आ गए, फूड प्रिपेयर्ड डिलीशियस पैक्ड भी यहाँ पर आ गए, सीबिक भी आ गए, रोस्टेड मेडिकल सर्विस भी यहाँ पर आप ले सकते हैं। हमने पहले भी डिस्कशन किया था, जहाँ पर जो 25 एमबीबीएस डॉक्टर हैं, उन्होंने वन के साथ टाई अप किया है, वो वन में आपका ट्रीटमेंट करेंगे। तो मेडिकल सर्विस आप ले सकते हैं, यहाँ पर लिक्वर ले सकते हैं, लीकर ले सकते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सर्विस यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं, लीकर मतलब दारू भी यहाँ पर मिलेगी, ट्रांसपोर्टेशन सर्विस मिलेगी, फ्रूट एंड वेजिटेबल्स भी यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं, दिए जाएंगे, home and office cleaning product मिलेंगे, होम एंड ऑफिस क्लीनिंग की सर्विस भी मिलेगी वन के साथ, ऑफिस से रिलेटेड मिलेंगे, कंप्यूटर एंड एसेसरीज भी मिलने वाली है, ज्वेलरी मिलने वाली है, परफ्यूम्स मिलने वाले हैं एंड मच मोर, और इसी से रिलेटेड बहुत सारे प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। तो ये सब होने वाला है 17 जून 2023 को। 17 जून 2023 को डील सेकर फेयर लगने वाला है इक्वाडोर में। वहाँ पर आप अपनी फैमिली के साथ अटेंड करिए। यहाँ पर देखिए लिखा भी है, attend with your family, pay your ticket and the day of the event, new guest with the free access. जो न्यू गेस्ट रहेंगे यानी कि जिनका वन इकोसिस्टम से कोई मतलब नहीं है, उनको फ्री एक्सेस यहाँ पर दिया जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज़ तो समझ में आती है कि वन इकोसिस्टम कहीं ना कहीं उन लोगों को ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है जो सिस्टम से बाहर के हैं, तो इसीलिए यहाँ पर न्यू गेस्ट को फ्री एक्सेस दिया जा रहा है। ये काम कंपनी ने सही किया है। देखिए ऑलरेडी जितने वन के मेंबर हैं, चाहे वो कितने भी हैं, उन सभी के पास वन हैं और वो सभी अपने वन को करना चाहते हैं एक्सचेंज, और एक्सचेंज करेंगे वो उन लोगों के साथ जो कि वन में नहीं है। तो फिर जितने भी फेयर होते हैं, चाहे एक्सपो होते हैं चाहे इवेंट होते हैं, वहाँ पर नॉन वन होल्डर्स को, non one ecosystem family members को फ्री एक्सेस दिया जाना चाहिए, तभी कुछ अच्छा यहाँ पर आउटपुट निकल कर आ सकता है। और अब कंपनी ने फाइनली इसके बारे में सोचना शुरू किया है। जैसे मान लो कि आप कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं जिसकी कीमत बाज़ार में दस हज़ार रुपये है और आप वन के साथ उसको सेल कर रहे हैं, तो दूसरे सभी लोग जिनके पास वन है वो उसको बाय करने में उतने इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे, क्योंकि उन्हें वन ही पे करना है और जो रिसीव कर रहे हैं उन्हें भी वन ही रिसीव करना है। तो एक्चुअली एक तरीके से वन का ही इधर उधर लेन देन हो रहा है। लेकिन जब हम नॉन वन मेंबर्स के साथ ये डीलिंग करते हैं तो वहाँ पर केवल वन का फिएट के साथ लेन देन होता है और ऐसे में जो सेलर हैं उनको भी ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा और बायर को भी अट्रैक्टिव डील से ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा, और इसी से डील सेकर या फिर हम ओ ई एस की सक्सेस की उम्मीद कर सकते हैं। तो यही था एक छोटा सा अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.